हेलो दोस्तों, मैं Ram Thakur study with JH09 channel में आपका स्वागत करता हूं। तो आज मैं मैथ के एडवांस टॉपिक mensuration को लेकर आया हूं। mensuration बोले तो क्षेत्रमिति। mensuration हम लोग को पता है कि जो mensuration है वो दो भागों में बटा हुआ है, पहला टू डी और दूसरा थ्री डी। टू डी बोले तो टू डायमेंशनल। अब ये टू डायमेंशनल होते क्या है ये समझिए। तो टू डायमेंशनल वैसे चीज़ होते हैं जिसे हम कोई प्लेन या फिर कोई कॉपी में हम लोग लिख सकते हैं या फिर बना सकते हैं। जैसे ये एक सर्कल, ये एक ट्राइंगल, ये एक रेक्टेंगल, ये एक पॉलीगॉन, यानी ऐसे सारे फिगर जिसको हम एक कॉपी में बना सकते हैं या फिर छाप सकते हैं वो सारे टू डी में आते हैं। तो टू डी के अंदर हम लोग मैथ के कौन कौन से टॉपिक पढ़ेंगे इसमें आते हैं। तो टू डी के अंदर हम लोग चार टॉपिक पढ़ेंगे। पहला क्या है, क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल बोले तो चतुर्भुज। उसके बाद हम लोग दूसरा टॉपिक पढ़ेंगे ट्राइंगल का। ट्राइंगल बोले तो त्रिभुज का। फिर अगला टॉपिक पढ़ेंगे सर्कल से। सर्कल बोले तो वृत्त से। उसमें लास्ट में हम लोग पढ़ेंगे पॉलीगॉन से। पॉलीगॉन बोले तो बहुभुज से। उसके बाद हम लोग चले जाएंगे थ्री डी में। तो अब ये थ्री डी क्या होता है ये समझिए। थ्री डी बोले तो थ्री डायमेंशनल चीज़ें, यानी वैसे चीज़ें जिसको हम लोग रियल दुनिया में देख सकते हैं या फिर बना सकते हैं। जैसे ये रूम, आपका घर, आपका मोबाइल, आपका कॉपी, ये सारे कैसे चीज़ है, ये सारे थ्री डायमेंशनल चीज़ है। तो मैथमेटिक्स में अपने थ्री डायमेंशनल चीज़ होते हैं। जैसे बताते हैं जो हमारे ये थ्री डायमेंशनल चीज़ में क्या क्या आ सकता है मैथमेटिक्स का। सबसे पहले तो हम लोग का क्यूब आ सकता है, फिर कोन आ सकता है, क्यूबॉइड आ सकता है, सिलेंडर आ सकता है और लास्ट में स्फीयर आएगा। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग टू डी के पहले कुछ टॉपिक पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग थ्री डी में चले जाएंगे। तो टू डी में जो हमारा पहला टॉपिक क्वाड्रिलेटरल है, इसमें चलते हैं। हमारा जो पहला टॉपिक क्वाड्रिलेटरल यानी चतुर्भुज है, तो पहले हम लोग जानते हैं कि ये क्वाड्रिलेटरल होता क्या है, जो क्वाड्रिलेटरल है होता क्या है और क्यों इसको हम लोग क्वाड्रिलेटरल बोलते हैं। तो ये बात जान लीजिए, क्वाड्रिलेटरल ये क्या है, टू डायमेंशनल क्लोज फिगर है जिसके कितने साइड हैं, हैविंग फोर साइड।
यानी वैसे फिगर जिसके चार साइड हो और सारे कैसे हो, क्लोज हो, चाहे वो एक रेक्टेंगल हो, चाहे वो एक, चाहे वो एक स्क्वायर हो, चाहे वो एक रेक्टेंगल हो, चाहे वो एक ट्रेपेजियम हो, या चाहे वो एक पैरेललोग्राम हो, ये सारे क्या है, ये सारे मेरे क्वाड्रिलेटरल के आते हैं, क्योंकि ये चारों क्या है, इसके चारों अपने चार साइड है और चारों क्लोज फिगर है। तो ये सारे किस में आएंगे, मेरे क्वाड्रिलेटरल में आएंगे। तो यहाँ देखते हैं क्वाड्रिलेटरल की क्या क्या प्रॉपर्टीज है। तो क्वाड्रिलेटरल के क्या क्या प्रॉपर्टी है इसको बारे में जानते हैं। प्रॉपर्टीज, तो इसकी पहली प्रॉपर्टी साइड से है। किससे है? साइड से। तो पहले मैं इसका फिगर बनाता हूं। ये जो क्वाड्रिलेटरल होता है, क्वाड्रिलेटरल क्या होना चाहिए पहले साइड से, कि हैविंग फोर साइड। दूसरा क्या होना चाहिए, क्लोज फिगर होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात ये क्या होना चाहिए, टू डायमेंशनल होना चाहिए। ये तीनों प्रॉपर्टी से हम बता सकते हैं कि ये क्वाड्रिलेटरल है। चलिए अब जानते हैं कि क्वाड्रिलेटरल के अंदर हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे। तो क्वाड्रिलेटरल का जो हमारा पहला टॉपिक होगा वो होगा रेक्टेंगल। उसका हम पहले टॉपिक लिखवा देते हैं। तो क्वाड्रिलेटरल के अंदर सबसे हम लोग क्या पढ़ेंगे, रेक्टेंगल पढ़ेंगे। रेक्टेंगल बोले तो आयत। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे स्क्वायर को, स्क्वायर बोले तो वर्ग को। फिर हम लोग पढ़ेंगे पैरेललोग्राम को, पैरेललोग्राम बोले तो समांतर चतुर्भुज को। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे रोहम्बस को, रोहम्बस बोले तो सम चतुर्भुज। उसके बाद हम लोग लास्ट में पढ़ेंगे ट्रेपेजियम को, ट्रेपेजियम बोले तो समलंब चतुर्भुज। देखिए दोस्तों, हम लोग एक दो तीन चार पाँच, टोटल हम लोग कितने टॉपिक पढ़ेंगे, पांच टॉपिक पढ़ेंगे। तो चलिए चलते इसके अपने पहले टॉपिक रेक्टेंगल की ओर।
हमारा पहला टॉपिक क्या है? रेक्टेंगल है। तो ये रेक्टेंगल है, तो ये रेक्टेंगल क्यों कहलाता है, इसका अपना कुछ कुछ प्रॉपर्टी होता है। तो पहले इसको प्रॉपर्टी के बारे में जानते हैं। तो पहला प्रॉपर्टी देखते हैं। पहला प्रॉपर्टी इसका किससे निकलेगा? साइड से निकलेगा। तो मान लीजिए कोई रेक्टेंगल है A B C D, A B C D यहाँ पे क्या है? ए बी सी डी यहाँ पे एक रेक्टेंगल है। तो चलिए देखते हैं, ए बी यहाँ पे क्या है? एक साइड है जो पैरेलल होगी सी डी के, और यहाँ ए डी एक दूसरा साइड है जो पैरेलल होगा बी सी का। तो हम लोग साइड से क्या पहला प्रॉपर्टी लिखेंगे? लिखेंगे कि अपोजिट साइड्स आर पैरेलल, यानी ए बी पैरेलल होगा सी डी के और ए डी पैरेलल होगा बी सी के। यहाँ हम लोग फिगर में देख सकते हैं कि ए बी पैरेलल होगा सी डी का और ये पोर्शन ए डी पैरेलल होगा बी सी का। फिर हमारा अगला प्रॉपर्टी देखिए, वो भी साइड से ही है। क्या प्रॉपर्टी है कि ये जो ए बी है ये इक्वल है सी डी के, ए बी इक्वल है सी डी के और ए डी इक्वल है बी सी के, ए डी इक्वल है बी सी के। तो हम दूसरा प्रॉपर्टी क्या लिखेंगे कि opposite sides are equal, opposite sides are equal, यानी ए बी बराबर हो जाएगा सी डी के और ए डी बराबर हो जाएगा बी सी के। यानी ये दोनों टॉपिक को हम लोग पढ़ना चाहिए। तो ये दोनों प्रॉपर्टी के बाद हम लोग चलते हैं इसके एंगल की प्रॉपर्टी। हमारा दूसरा प्रॉपर्टी किससे होगा? एंगल से होगा। किससे होगा? एंगल से। तो यहां देखिए जो हमारा ये रेक्टेंगल है ए बी सी डी, तो ये जो एंगल होते हैं ये सारे एंगल क्या होते हैं आपके? यहाँ पे देख सकते हैं कि ए बी सी डी ये सभी एंगल कैसे हैं? ये सभी एंगल इक्वल है और कितने हैं? 90 डिग्री है। सभी एंगल कितने हैं? 90 डिग्री है। तो पहला प्रॉपर्टी क्या लिखेंगे? ऑल एंगल्स आर इक्वल, and 90 degree. अब दूसरे प्रॉपर्टी में जाते हैं एंगल का ही। दूसरा प्रॉपर्टी क्या होता है कि एंगल ए के अपोजिट एंगल सी, ये दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। यानी एंगल ए इक्वल होगा एंगल सी का और एंगल डी इक्वल हो जाएगा एंगल बी का, एंगल बी इक्वल होगा एंगल डी का। यानी क्या लिखेंगे, अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, यानी एंगल ए इक्वल होगा एंगल सी का और एंगल बी इक्वल होगा एंगल डी का। तीसरा प्रॉपर्टी की ओर आते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। यहाँ देखिए ए और बी, ए और बी यहाँ क्या है, ए और बी यहाँ पे एडजेसेंट एंगल है। क्या एंगल है, एडजेसेंट एंगल। यहाँ पे ए और डी भी क्या है, एडजेसेंट एंगल है। यहाँ ए और बी भी एडजेसेंट एंगल है, ए और डी भी एडजेसेंट एंगल। तो यहाँ देखिए ए और बी दोनों के सम करने पे कितना आएगा, ए मेरा कितना है 90 डिग्री है, बी भी मेरा कितना है 90 डिग्री है, यानी दोनों को सम करने पे मेरा कितना आएगा 90 प्लस 90 यानी 180 डिग्री। यानी हम दोनों को सम करेंगे तो कितना आएगा 180 डिग्री, यानी sum of adjacent angle equal to 180 degree, यानी angle A plus angle B equal to 180 degree. ये भी हम लोग लिख सकते हैं angle A plus angle D equal to 180 degree. हम लोग ये भी तो लिख सकते हैं angle B plus angle C equal to 180 degree, या फिर angle C plus angle D equal to 180 degree. यानी चाहे हम इस एंगल को लें या चाहे इस एंगल को लें, सारे एडजेसेंट एंगल क्या होंगे, सम करने पे 180 डिग्री आएंगे। ठीक है, चलिए हम उसके बाद अगला प्रॉपर्टी की ओर चलते हैं। अगला प्रॉपर्टी हमारा किससे है, अगला प्रॉपर्टी हमारा डायगोनल से है। चलिए दोस्तों अब हम लोग रेक्टेंगल के तीसरे प्रॉपर्टी यानी डायगोनल्स की ओर चलते हैं। यानी हमारा तीसरा प्रॉपर्टी क्या होगा, डायगोनल्स का होगा। तो मान लीजिए ए बी सी डी यहाँ पे मेरा क्या एक रेक्टेंगल है, ए बी सी डी क्या एक रेक्टेंगल है, और ए से सी क्या है मेरा डायगोनल 1, और बी से डी क्या है मेरा डायगोनल 2 है। ए सी क्या है मेरा डायगोनल 1 और बी डी मेरा क्या है डायगोनल 2 है। तो हमको पता है कि ये दोनों साइड क्या होता है पैरेलल और इक्वल, और ये दोनों साइड भी क्या होता है पैरेलल और इक्वल। तो यहाँ पे डायगोनल 1 भी क्या होगा इक्वल होगा किसके, डायगोनल 2 के। तो पहला प्रॉपर्टी क्या लिखेंगे, डायगोनल्स आर इक्वल, यानी D one equal to D two, यानी A C equal to B D. फिर हम दूसरे प्रॉपर्टी की ओर चलते हैं। तो हमारा दूसरा प्रॉपर्टी क्या होगा, ये जो डायगोनल होता है एक दूसरे को क्या करता है, दो इक्वल पार्ट्स में काटता है। क्या करता है, दो इक्वल पार्ट्स में काटता है, यानी diagonals are bisect each other, यानी मान लीजिए ये कोई पॉइंट ओ है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरा A O equal to O B equal to A C by two, यानी डी वन बाई टू। इसी तरह बी ओ, सॉरी यहाँ पे ओ सी होगा, B O equal to O D equal to B D by two equal to D two by two. यानी यहाँ पे क्या लिखेंगे, A O equal to O C equal to A C by two, यानी डी वन बाई टू। और साथ ही साथ क्या लिख लेंगे, B O equal to O D equal to B D by two, यानी डी टू बाई टू। अब एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या रेक्टेंगल के ये डायगोनल्स एक दूसरे को 90 डिग्री पे काटते हैं? तो नहीं, जो डायगोनल्स होते हैं एक दूसरे को 90 डिग्री पे नहीं काटते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, डायगोनल्स आर नॉट परपेंडिकुलर। ये जो डायगोनल्स आर नॉट परपेंडिकुलर है ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि बहुत सारे लड़के क्या करते हैं कि इसके जगह पे यहाँ जो 90 डिग्री नहीं होगा वहाँ बच्चे 90 डिग्री डाल देते हैं, जिससे क्या होता है क्वेश्चन पूरा गलत हो जाता है। तो इसको आप याद रखिएगा कि डायगोनल्स इसमें क्या होता है, 90 डिग्री नहीं होता है। ठीक है, चलिए अब लोग दूसरे टॉपिक की ओर चलते हैं। चलिए अब स्क्वायर की प्रॉपर्टी की ओर आते हैं। तो स्क्वायर का जो प्रॉपर्टी होता है उसको पहले देखते हैं। इसका पहला प्रॉपर्टी हम लोग किससे लेंगे, साइड से लेंगे। तो मान लीजिए मेरा ए बी सी डी एक स्क्वायर है, क्या है, एक वर्ग है। तो हमको पता है कि ए बी और सी डी ये दोनों क्या है, पैरेलल है, और ए डी और बी सी भी क्या है मेरे, पैरेलल है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, अपोजिट साइड्स आर पैरेलल, यानी ए बी मेरा पैरेलल हो जाएगा सी डी के और ए डी मेरा पैरेलल हो जाएगा बी सी के। यहाँ पे ए डी पैरेलल हो जाएगा बी सी के और ए बी पैरेलल हो जाएगा सी डी के। अगला पॉइंट देखिए, यहाँ पे जो ए बी है, ये पॉइंट जो ए बी है और बी सी है, सी डी और ए डी, ये सभी क्या होते हैं, सेम होते हैं, सबको हम ए मान सकते हैं। तो क्या लिखेंगे इसके दूसरे प्रॉपर्टी में, ऑल साइड्स आर सेम और इक्वल, यानी A B equal to B C equal to C D equal to A D equal to A. उसके बाद हम लोग साइड्स की प्रॉपर्टी के बाद चलते हैं हम लोग इसके डायगोनल के प्रॉपर्टी की ओर या फिर एंगल की प्रॉपर्टी की ओर।
दूसरा प्रॉपर्टी हम लोग किसका लेंगे, एंगल का लेंगे। किसका लेंगे, एंगल्स का। तो मान लीजिए फिर से ए बी सी डी क्या है मेरा, एक, एक वर्ग है, और हमको पता है कि वर्ग के सारे एंगल कैसे होते हैं, इक्वल और 90 डिग्री होते हैं। ये सारे कैसे हैं मेरे, इक्वल और 90 डिग्री। तो क्या लिखेंगे पहला point, all angles are equal and 90 degree. दूसरा प्रॉपर्टी देखिए, यहां हमको पता है कि ए डी और बी सी क्या है, पैरेलल है। तो ये वाला जो एंगल होता है और ये वाला एंगल क्या होता है, इक्वल होता है। यहाँ पे अपोजिट एंगल ए और अपोजिट एंगल सी क्या होंगे मेरे, इक्वल होंगे। चाहे अपोजिट एंगल बी और एंगल डी को ले लीजिए, ये भी क्या होंगे मेरे, इक्वल होंगे। यानी क्या लिखेंगे, अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, यानी एंगल ए मेरा इक्वल हो जाएगा एंगल सी के और एंगल बी मेरा इक्वल हो जाएगा एंगल डी के। तीसरे प्रॉपर्टी की ओर चलते हैं। तो यहाँ पे ये जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी उसको देखते हैं। मान लीजिए यहाँ पे ए और बी को लेते हैं, तो ए में कितना है, 90 डिग्री है और एंगल बी मेरा कितना है, 90 डिग्री है। दोनों को हम सम करेंगे तो मेरा कितना आएगा, 180 डिग्री आएगा। यानी दो आसन कोणों को ऐड करेंगे तो मेरा कितना आएगा, 180 डिग्री आएगा। चाहे हम इस दोनों को ले लें, मान लीजिए ये भी मेरा 90 डिग्री है और एंगल डी भी मेरा 90 डिग्री है, दोनों को प्लस करेंगे तो मेरा कितना आएगा, 180 डिग्री आएगा। मतलब इधर भी ऐड करेंगे तो मेरा कितना आएगा, 180 डिग्री। चाहे हम इसको भी ले लें या फिर इन दोनों को ले लें, मेरा क्या आएगा, हमेशा सम 180 डिग्री आएगा। यानी क्या लिखेंगे, sum of adjacent angle equal to 180 degree. चाहे वो angle A plus angle B हो, चाहे वो angle A plus angle D हो, वो भी 180 होगा। चाहे angle C plus angle D हो, वो भी 180 होगा। या फिर angle B plus angle C हो, ये भी मेरा कितना आएगा, 180 डिग्री। यानी जितने भी आसन कोण होते हैं सबका ऐड कितना होगा, 180 डिग्री होगा। चलिए अब हम लोग इसे डायगोनल की ओर चलते हैं।
तीसरा प्रॉपर्टी किससे होगा? डायगोनल से होगा। क्या होगा इसको देखते हैं। ए बी सी डी, मान लीजिए यहाँ पे ए सी क्या है, इसका डायगोनल है, और बी डी भी मेरा क्या है, डायगोनल है। ए सी क्या है मेरा, डायगोनल वन, और बी डी मेरा क्या है, डायगोनल टू है। तो दोस्तों एक बात याद रखिएगा, जो ए बी सी डी क्या है मेरा, डायगोनल है, तो यहाँ पे सॉरी ए सी और बी डी मेरा यहाँ पे क्या है, डायगोनल है। तो ए बी सी डी जो मेरा साइड है सारा वो क्या होता है, इक्वल होता है, तो इसका डायगोनल भी क्या होगा, इक्वल होगा। यानी क्या लिखेंगे, पहला पॉइंट ऑल क्या लिखेंगे, डायगोनल्स आर इक्वल, यानी D one equal to D two लिखेंगे, A C equal to B D. दूसरा पॉइंट देखिए, यहाँ पे जो डायगोनल है एक दूसरे को क्या करते हैं, दो इक्वल पार्ट्स में काटते हैं। क्या करते हैं, दो इक्वल पार्ट्स में काटते हैं, यानी A O equal to O C हो जाएगा और B O equal to O D हो जाएगा। अगला पॉइंट क्या लिखेंगे, डायगोनल्स बाइसेक्ट ईच अदर, यानी A O equal to O C और B O equal to O D. तीसरा पॉइंट देखिए, ये जो डायगोनल है एक दूसरे को किस पे काटते हैं, 90 डिग्री पे काटते हैं। किस पे काटते हैं, 90 डिग्री पे। तो तीसरा पॉइंट क्या लिखेंगे, डायगोनल्स आर बाइसेक्ट परपेंडिकुलरली, यानी ए सी परपेंडिकुलर होगा बी डी पे। ठीक है दोस्तों, तो हमारा स्क्वायर का क्या क्या प्रॉपर्टी देखें, सबसे पहले तो साइड का प्रॉपर्टी देखें, साइड के बाद हम लोग एंगल का, फिर उसके बाद डायगोनल का। साइड का कितना प्रॉपर्टी, दो प्रॉपर्टी, एंगल का तीन प्रॉपर्टी और डायगोनल से भी तीन प्रॉपर्टी। तो चलिए इसके बाद अगले टॉपिक में आते हैं, यानी हम लोग चलते हैं पैरेललोग्राम की ओर। हमारा तीसरा टॉपिक क्या था, पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम बोले तो समांतर चतुर्भुज। तो दोस्तों समांतर चतुर्भुज भी क्या होता है, एक टू डायमेंशनल क्लोज फिगर होता है, जिसके भी कितने साइड्स होते हैं, जिसके भी फोर साइड्स होते हैं।
यानी ये मान लीजिए मेरा क्या है, एक पैरेललोग्राम यानी समांतर चतुर्भुज है। A B C D, A B C D मेरा यहाँ क्या है, ए बी सी डी मेरा एक समांतर चतुर्भुज है और ये दोनों क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं और ए डी और बी सी भी क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं, साथ ही साथ इक्वल होते हैं। ए बी पैरेलल होता है सी डी का और ए बी इक्वल होता है सी डी का। एक और पॉइंट इसमें क्या था कि बी सी भी इक्वल होगा सी डी के और बी सी भी क्या होंगे, पैरेलल होंगे सी डी के। लेकिन इसका जो फिगर है कुछ कुछ हम लोग का रेक्टेंगल की फिगर की तरह दिखता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंज होता है। चेंज क्या होता है कि ये जो एंगल्स होते हैं ये एंगल 90 डिग्री नहीं होते हैं, ये लोग 90 डिग्री नहीं होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसके प्रॉपर्टी की ओर चलते हैं। प्रॉपर्टी की ओर चलते हैं। इसका पहला प्रॉपर्टी किसे लेंगे, साइड से लेंगे। मान लीजिए ए बी सी डी मेरा क्या है, एक पैरेललोग्राम है, समांतर चतुर्भुज है, यानी ए बी में पैरेलल होगा सी डी का, पैरेलल सी डी का, और बी सी भी पैरेलल होगा ए डी का। तो क्या लिखेंगे, पहला point, opposite sides are parallel, यानी ए बी पैरेलल होगा सी डी का और बी सी पैरेलल होगा ए डी का। और दूसरा पॉइंट देखते हैं, तो हमको पता है कि ए डी इक्वल होता है सी डी के और ए बी भी इक्वल होते हैं सी डी के, यानी ए बी इक्वल होगा सी डी का और बी सी भी इक्वल होगा ए सी का, ए सी नहीं ए डी का, ए डी का। यानी यहां क्या लिखेंगे, opposite sides are equal, A B equal C D और B C equal to A D. चलिए इसके बाद हम लोग इसके एंगल की प्रॉपर्टी की ओर चलते हैं। किधर चलेंगे, एंगल की प्रॉपर्टी की ओर। दूसरा पॉइंट क्या था, एंगल से था। मान लीजिए ए बी सी डी यहाँ क्या फिर से पैरेललोग्राम है, तो ये जो एंगल होते हैं और ये जो एंगल होते हैं, ये एंगल और ये एंगल, तो सबसे पहली बात में क्या लिखेंगे, not any any angle is 90 degree, इसमें कोई भी एंगल 90 डिग्री नहीं होता है। और दूसरा टॉपिक देखते हैं, दूसरा पॉइंट देखते हैं क्या होगा। दूसरा पॉइंट क्या होगा कि ये जो अपोजिट एंगल्स होते हैं वो क्या होते हैं, इक्वल्स होते हैं। अपोजिट एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, यानी एंगल ए इक्वल हो जाएगा एंगल सी का और एंगल बी इक्वल हो जाएगा एंगल डी का।
तो यहाँ देखिए हमको ये जानना है कि क्या इसका एडजेसेंट एंगल ऐड करने पर 180 डिग्री आएगा कि नहीं आएगा। तो यहाँ देखते हैं, मान लीजिए हम इसको कट कर लेते हैं। कट करने के बाद मेरे पास कौन कौन सा पोर्शन बच रहा है, ये वाला पोर्शन जो नीचे वाला है ए बी और ये वाला पोर्शन बी डी। मान लीजिए इसको उठा के हम यहाँ नीचे रख दें, तो नीचे रख देंगे तो कुछ ये इस तरह दिखेगा, यहाँ पे मेरा डी हो जाएगा और यहाँ पे मेरा सी हो जाएगा। तो ये जो एंगल और ये जो एंगल, ये दोनों को ऐड करने में कैसा लग रहा है, एक स्ट्रेट लाइन यानी 180 डिग्री लग रहा है। ए डी और बी सी को ऐड करने में कितना लगेगा, 180 डिग्री, यानी सम ऑफ एडजेसेंट एंगल कितना हो जाएगा मेरा, 180 डिग्री हो जाएगा। यहाँ पे क्या लिखेंगे, sum of adjacent angle equal to 180 degree, angle A plus angle D equal to 180 degree, angle B plus angle C equal to 180 degree. मान लीजिए इसको यदि हम वर्टिकली कट करें तो ये कुछ इस तरह दिखेगा, ये मेरा ए है, ये मेरा डी है। मान लीजिए उठा के हम इधर रख दें तो ये मेरा सी हो जाएगा और ये मेरा बी हो जाएगा, तो ये भी मेरा एक स्ट्रेट लाइन जैसे दिख रहा है। यानी यहाँ भी क्या लिखेंगे हम, angle C plus angle D equal to 180 degree और angle A plus angle B equal to 180 degree. यानी सम ऑफ एडजेसेंट एंगल कितना हो रहा है हमेशा मेरा 180 डिग्री हो रहा है। कितना हो रहा है, 180 डिग्री। चलिए इसके बाद इसके हम लोग अगले प्रॉपर्टी की ओर चलते हैं, यानी डायगोनल की प्रॉपर्टी की ओर। तीसरे प्रॉपर्टी यानी डायगोनल की ओर चलते हैं। ए बी सी डी, यहाँ पे ए बी सी डी में क्या ट्रेपेजियम है, तो यहाँ पे सॉरी ए बी सी डी में यहाँ पे क्या है, पैरेललोग्राम है। तो मान लीजिए ए सी और बी डी मेरा क्या होगा, ए सी मेरा डायगोनल 1 हो जाएगा और बी डी मेरा डायगोनल 2 हो जाएगा। तो यहाँ फिगर में ही देख सकते हैं कि ये वाला जो डायगोनल है वो मेरा बड़ा है और दूसरा डायगोनल मेरा क्या है, छोटा है, and diagonals are not equal. पहला पॉइंट क्या लिखेंगे यहाँ पे हम लोग, डायगोनल्स आर नॉट इक्वल, यानी D one not equal to D two. दूसरा पॉइंट देखते हैं, ये जो डायगोनल होता है एक दूसरे को क्या करता है, दो इक्वल पार्ट्स में काटता है। क्या करता है, एक दूसरे को बाइसेक्ट करता है, यानी diagonals are bisect each other.
यानी मान लीजिए ये कोई पॉइंट ओ है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, A O equal to O B, sorry O C, और B O equal to O D. क्या लिखेंगे यहाँ पे, A O equal to O C और B O equal to O D. तीसरा पॉइंट, क्या ये डायगोनल एक दूसरे को परपेंडिकुलरली कट कर रहे हैं? तो नहीं, ये दूसरे को परपेंडिकुलरली कट नहीं कर रहे हैं, यानी D one not perpendicular to D two, क्या होगा, नॉट परपेंडिकुलर होगा। चलिए दोस्तों इसके बाद अगले टॉपिक की ओर चलते हैं। एंड चौथा टॉपिक हमारा क्या होगा, रोहम्बस होगा। रोहम्बस बोले तो समचतुर्भुज। अब ये रोहम्बस क्या होता है ये समझिए। ये भी क्या होता है, टू डायमेंशनल क्लोज फिगर होता है, जिसके ऑल साइड क्या होते हैं, all sides equal and parallel होते हैं। लेकिन इसमें वर्क के जैसा यहाँ पे हर एक एंगल 90 डिग्री नहीं होता है, या कोई भी एंगल 90 डिग्री नहीं होता है। तो चलिए अब इसके प्रॉपर्टी की ओर चलते हैं। इसका पहला प्रॉपर्टी किससे होगा, चलिए इसका पहला प्रॉपर्टी हम लोग साइड से देखते हैं। किसका देखेंगे, साइड्स का देखेंगे। क्या होता है इसका हर एक साइड, इसका हर एक साइड क्या होता है, इक्वल और पैरेलल होता है। तो क्या लिखेंगे, ऑल साइड्स आर इक्वल। दूसरा बात क्या लिखेंगे, अपोजिट साइड्स आर पैरेलल, यानी ए बी पैरेलल हो जाएगा सी डी के और बी सी पैरेलल हो जाएगा ए डी के। चलिए साइड से तो और कोई प्रॉपर्टी होगा नहीं, तो इसके अगले प्रॉपर्टी यानी एंगल की ओर चलते हैं। अगला प्रॉपर्टी क्या होगा, एंगल का।
यहाँ पे पहला पॉइंट क्या लिखेंगे, no any angles are 90 degree, इसमें कोई भी एंगल 90 डिग्री नहीं होता है, यानी angle A not equal to 90 degree, ना ही angle B equal to 90 degree, angle C not equal to 90 degree और एंगल डी भी नॉट इक्वल टू 90 डिग्री। दूसरा पॉइंट देखते हैं कि ये जो एंगल्स होते हैं अपोजिट एंगल्स, वो कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं, यानी एंगल ए इक्वल हो जाएगा एंगल सी का और एंगल बी इक्वल हो जाएगा एंगल डी का। क्या होगा, एंगल सी इक्वल हो जाएगा एंगल ए का और एंगल बी इक्वल हो जाएगा एंगल डी का। यानी क्या लिखेंगे, अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, यानी एंगल ए इक्वल होगा एंगल सी का और एंगल बी इक्वल हो जाएगा एंगल डी का। अगला पॉइंट क्या बोल रहा है कि सम ऑफ एडजेसेंट एंगल, यानी ए और सी का सम कितना होगा। तो मान लीजिए ये मेरा क्या है, एक क्या चीज नाम है, मान लीजिए एक मेरा एक रोम्बस है, तो इसको यदि हम यहां से कट कर देते तो हमको क्या मिलेगा, ये मेरा बी है, ये मेरा सी है, और इस पोर्शन को उठा के नीचे रख देते हैं, यानी ये मेरा ए है और ये मेरा डी है, यानी ये एक स्ट्रेट लाइन दिख रहा है और ये भी मेरा क्या दिख रहा है, एक स्ट्रेट लाइन दिख रहा है। जब ये मेरा स्ट्रेट लाइन दिख रहा है तो ये भी मेरा 180 होगा और ये भी मेरा कितना होगा 180, यानी angle B plus angle A कितना हो जाएगा 180 और angle C plus angle D भी मेरा कितना हो जाएगा 180। मान लीजिए इसको यदि हम यहां से भी कट करें, इसको उठा के यहां रख दें बी और सी, और इसको उठा के इसके जस्ट पीछे, यानी ये ए और ये मेरा बी, तो angle A plus angle D मेरा कितना हो जाएगा 180, angle A plus angle B मेरा कितना हो जाएगा 180 हो जाएगा। यानी क्या लिखेंगे, sum of adjacent angles are equal, यानी angle A plus angle B मेरा कितना होगा 180 होगा, angle A plus angle D भी मेरा कितना हो जाएगा 180 हो जाएगा, angle B plus angle C भी मेरा कितना होगा 180 डिग्री, और angle C plus angle D मेरा कितना हो जाएगा 180 डिग्री होगा। यानी एंगल्स के भी तीन प्रॉपर्टी निकलते हैं, क्या क्या निकलते हैं, पहले सभी एंगल 90 डिग्री के नहीं होते हैं, इसका दूसरा प्रॉपर्टी क्या होता है, अपोजिट साइड के एंगल क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, और साथ ही साथ जो एडजेसेंट एंगल होते हैं वो क्या होते हैं, सम उसका हमेशा 180 डिग्री होता है। तो चलिए अगले प्रॉपर्टी की ओर चलते हैं, यानी डायगोनल की ओर चलते हैं। हमारा तीसरा प्रॉपर्टी किसका होगा, डायगोनल से होगा।
ए बी सी डी। तो यहाँ देखिए ए सी मेरा डायगोनल वन मान लेते हैं और बी डी को हम डायगोनल टू मान लेते हैं। A C equal to diagonal one और B D equal to diagonal two. तो दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं कि ए सी मेरा छोटा है बी डी से, ए सी क्या है मेरा यहाँ पे, ए सी मेरा छोटा है बी डी से, यानी डी वन छोटा है डी टू से, यानी क्या लिखेंगे यहाँ पे, diagonals are not equal and D one not equal to D two लिखेंगे। क्या लिखेंगे, D one not equal to D two. तो अगला पॉइंट देखते हैं। तो ये जो मेरा ए सी है बी डी पे क्या है, परपेंडिकुलर है। क्या है मेरा, परपेंडिकुलर है। तो अगला पॉइंट क्या होगा, diagonals are perpendicular to each other, यानी ए सी मेरा परपेंडिकुलर हो जाएगा बी डी पे, यानी डी वन परपेंडिकुलर हो जाएगा मेरा डी टू पे। तीसरा प्रॉपर्टी देखते हैं। तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ये होता है कि ए सी बी डी को दो इक्वल पार्ट्स में काटता है और बी डी भी ए सी को दो इक्वल पार्ट्स में काटता है। तो तीसरा पॉइंट क्या लिखेंगे, diagonals are bisect each other, यानी एंगल सॉरी यानी A O equal to O B हो जाएगा और B O equal to O D हो जाएगा, A O equal to O C. यानी हम लोग को डायगोनल से भी तीन प्रॉपर्टी निकले, क्या क्या निकले कि ये जो डायगोनल होता है वो इक्वल नहीं होता है, हमेशा एक डायगोनल दूसरे डायगोनल से क्या होगा, बड़ा होगा। और दूसरा बात, ये दोनों डायगोनल है क्या करते हैं, एक दूसरे को परपेंडिकुलर एक दूसरे पर रहते हैं और साथ ही साथ उसको बाइसेक्ट करते हैं। तो चलिए चलते हैं इसके अगले टॉपिक की ओर, यानी ट्रेपेजियम की ओर। तो हमारा अगला टॉपिक जो ट्रेपेजियम बोले तो समलंब चतुर्भुज। हमारा अगला टॉपिक क्या होगा, ट्रेपेजियम होगा। ट्रेपेजियम बोले तो समलंब चतुर्भुज। तो हमारा समलंब चतुर्भुज कैसा दिखता है, कुछ इस तरह दिखता है, जिसके कम से कम एक साइड क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं। यहाँ पे ए बी पैरेलल होता है सी डी का, और ये दोनों साइड क्या होते हैं, नॉन पैरेलल साइड होते हैं। A D not perpendicular to B C, A D not perpendicular to B C. इसको हम कैसे डिफाइन करेंगे, two dimensional figure Having four side in which only one sides are parallel, यानी वैसे फोर साइड वाले साइक्लिक फिगर जिसके कम से कम एक साइड क्या होते हैं, इक्वल हो, सॉरी पैरेलल होते हैं। तो चलिए इसके प्रॉपर्टी की ओर चलते हैं। तो पहला प्रॉपर्टी हम लोग साइड से लेते हैं। मान लीजिए ए बी सी डी मेरा क्या है, यहाँ पे ट्रेपेजियम है, यानी समलंब चतुर्भुज है। तो ये ए बी क्या सी डी के क्या होंगे, ए बी सी डी के इक्वल तो होगा नहीं, ना ही ए डी इक्वल होगा बी सी के। ए डी क्या इक्वल होगा बी सी का, तो इस फिगर में तो नहीं हो रहा। तो क्या हम लोग लिख सकते हैं ऑल साइड्स आर डिफरेंट पहला प्रॉपर्टी में? बोलिए नहीं, हम लोग ये बात नहीं लिख सकते हैं। क्यों नहीं लिख सकते ये पहले समझिए। मान लीजिए ये मेरा ट्रेपेजियम है, A B C D, A B C D मेरा क्या है, ट्रेपेजियम। यदि हम इस तरह फिगर बनाएं कि ए डी मेरा इक्वल हो जाए बी सी का, ए डी मेरा क्या हो जाए बी सी के इक्वल, तो इस पार्ट में तो हम लोग बोल ही सकते हैं कि कम से कम दो साइड क्या है मेरे इक्वल है। तो हम लोग ये बात नहीं बोल सकते कि सभी साइड इसके डिफरेंट होंगे। तो ये जो प्रॉपर्टी होगा पहला गलत हो जाएगा। तो हम लोग कभी नहीं लिखेंगे ऑल साइड आर डिफरेंट। चलिए इसके दूसरे प्रॉपर्टी की ओर चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ए बी सी डी के क्या है, पैरेलल है। ए बी सी डी के क्या है, पैरेलल है। तो क्या लिखेंगे, only one opposite sides are parallel, यानी ए बी पैरेलल होगा सी डी के। अब साइड से तो प्रॉपर्टी कंप्लीट हो गया, इसलिए अब इसके एंगल की ओर चलते हैं। किधर चलते हैं, एंगल की ओर। दूसरा टॉपिक हमारा कहां से होगा, एंगल से होगा। तो यहां पे देखते हैं क्या एंगल ए 90 डिग्री है, नहीं। एंगल बी भी क्या शायद 90 डिग्री हो, ये भी नहीं है। एंगल सी क्या हो 90 डिग्री, ये भी नहीं है। और एंगल डी क्या है, यहाँ भी 90 डिग्री नहीं है। तो क्या लिखेंगे, पहला point, no any angles are 90 degree. कोई भी एंगल में 90 डिग्री नहीं है, ना तो एंगल ए 90 डिग्री है, ना ही एंगल बी 90 डिग्री है, ना ही एंगल सी 90 डिग्री है, ना ही एंगल डी में 90 डिग्री है। दूसरा प्रॉपर्टी क्या देखेंगे, ये जो अपोजिट साइड्स के एंगल होते हैं वो क्या होते हैं हमेशा, इसमें इसमें अपोजिट साइड के एंगल इक्वल नहीं होते हैं। यहाँ पे angle A not equal to angle C है और angle B not equal to angle D है। यानी यहाँ पे क्या लिखेंगे, opposite angles are not equal. यहाँ पे हमको दिख रहा है कि एंगल ए कैसा है, एक्यूट एंगल है, और एंगल सी में क्या है, ऑब्ट्यूस एंगल है, ऑब्ट्यूस एंगल है। तीसरा पॉइंट देखते हैं, तीसरा पॉइंट क्या होगा, सम ऑफ। चलिए अब हम लोग इसके अगले प्रॉपर्टी यानी डायगोनल्स की ओर चलते हैं। मान लीजिए ए बी सी डी मेरा क्या है, यहाँ पे ट्रेपेजियम है, ए बी सी डी, तो मेरा ए सी और बी डी क्या होगा, डायगोनल होगा। ए सी मेरा डायगोनल वन है और बी डी मेरा क्या है, डायगोनल टू है। तो क्या ए सी बी डी के इक्वल होगा, डी वन क्या डी टू के इक्वल होगा? नहीं, D one not equal to D two होगा। पहला प्रॉपर्टी क्या लिखेंगे, डायगोनल्स आर नॉट इक्वल, यानी D one not equal to D two. दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे ये देखिए, मान लीजिए ये जो ए सी है क्या बी डी पे परपेंडिकुलर होगा, क्या जो ए बी है वो सॉरी क्या ए सी है क्या वो बी डी पे परपेंडिकुलर होगा? नहीं, नहीं होगा। यहाँ पे ए सी नॉट परपेंडिकुलर हो जाएगा मेरा बी डी पे, यानी क्या लिखेंगे, diagonals are not perpendicular, D one not perpendicular to D two. तीसरा प्रॉपर्टी देखते हैं, तीसरा प्रॉपर्टी क्या है कि जो डायगोनल होता है वो एक दूसरे को दो इक्वल पार्ट्स में काटता है। क्या करता है, एक दूसरे को दो इक्वल पार्ट्स में काटता है, यानी diagonals are bisect each other. मान लीजिए कोई पॉइंट ओ है तो यहाँ पे क्या होगा, A O equal to O C हो जाएगा और B O equal to O D हो जाएगा, यानी A O equal to O B और B O equal to O C. तो ट्रेपेजियम के हम लोग कितने प्रॉपर्टी देखें, दो एंगल, सॉरी दो साइड से देखें, तीन एंगल से देखें और तीन डायगोनल से देखें, या टोटल आठ प्रॉपर्टी हम लोग देखें। चलिए कुछ कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक की ओर चलते हैं इसके बाद।
पहला तो हम ट्रेपेजियम से चलते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक में, जिससे एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ट्रेपेजियम के कुछ ट्रेपेजियम के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो चलिए इसको डील करते हैं। तो मान लीजिए एक मेरा ट्रेपेजियम है, ये क्या है, मेरा एक ट्रेपेजियम है, ए बी सी डी मेरा क्या है, एक ट्रेपेजियम है, और ए सी का मिड पॉइंट पी है और बी सी का मिड पॉइंट क्या है, क्यू है। तो सवाल पूछा जाता है तो पी क्यू का वैल्यू क्या होगा, यहाँ पे पी क्यू का वैल्यू क्या होगा। तो हम लोग मिड पॉइंट थ्योरी से बता सकते हैं कि पी क्यू का वैल्यू क्या हो सकता है। पी क्यू का क्या वैल्यू होगा, P Q equal to one by two sum of A B plus C D, A B plus C D, यानी ए बी प्लस सी डी का यदि हम मीन निकाल दें तो हमको पी क्यू का वैल्यू निकल जाएगा। इस पॉइंट को आप नोट डाउन कर लीजिए, कि ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है ट्रेपेजियम से। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसको हम बताते हैं। मान लीजिए यहाँ पे बी डी और ए सी, बी डी मेरा डायगोनल वन है और ए सी मेरा डायगोनल टू है, तो ये पॉइंट एम मान लेते हैं और ये पॉइंट मेरा एन मान लेते हैं, एम और एन। तो एम यहाँ पे क्या है, मिड पॉइंट है ऑफ डायगोनल वन, और एन क्या है, mid point of diagonal one. तो एम एन कैसे निकालेंगे, एम एन निकालने का सबसे अच्छा तरीका क्या होता है कि A B plus C D को क्या करते हैं, माइनस कर दे पहले और बाई टू से डिवाइड दे दें। यानी हमको पी क्यू निकालना रहेगा तो क्या करेंगे, A B plus C D को प्लस करके टू से डिवाइड दे देंगे, और एम एन निकालना रहेगा तो क्या करेंगे, ए बी को सी डी से माइनस करके टू से डिवाइड दे देंगे। तो ये दोनों ट्रेपेजियम के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे जिसको हम लोगों ने डील कर लिया है। चलिए दोस्तों, अब लोग क्वाड्रिलेटरल के दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर आते हैं, जिसे एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पहला टॉपिक होगा पैरेललोग्राम से। जो पहला क्वेश्चन होगा वो कहाँ से होगा, पैरेललोग्राम से होगा। तो मान लीजिए यहाँ पे ए बी सी डी क्या है, एक पैरेललोग्राम है, ए सी और बी डी क्या है, ए सी यहाँ पे मेरा डायगोनल वन है और बी डी मेरा क्या है, डायगोनल टू है। तो बहुत बार में बहुत बार एग्जाम में ऐसा होता है कि क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछा जाता है डायगोनल वन और डायगोनल टू का स्क्वायर क्या होगा। तो इसको निकालने के लिए क्या करेंगे हम लोग, A B plus B C plus C D plus A D, चारों के स्क्वायर को सम कर देंगे, यानी ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर प्लस ए डी का स्क्वायर। क्या करेंगे, इसके स्क्वायर को, इसके स्क्वायर को, इसके स्क्वायर को, इसके स्क्वायर को, सभी के स्क्वायर को क्या करेंगे, सम कर देंगे। तो हमको पता है कि यहाँ पे मेरा ए बी इक्वल होता है सी डी के और बी सी क्या हो जाता है, इक्वल हो जाता है मेरा ए डी के। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, ए बी के जहाँ पे ए बी का स्क्वायर रहने देंगे, बी सी के स्क्वायर के जहाँ पे क्या रहने देंगे, बी सी का ही स्क्वायर, लेकिन सी डी के जहाँ पे क्या लिख देंगे, ए बी का स्क्वायर, क्या लिखेंगे, ए बी का स्क्वायर, और ए डी के जगह पे बी सी का स्क्वायर, यानी यहाँ क्या लिखेंगे, टू ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, डी वन का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर। यानी ये जो डेरिवेशन है इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन इसी से पूछेगा। और अगला टॉपिक हम लोग चलेंगे किससे, और जो टॉपिक रहेगा हमारा किससे रहेगा, रोहम्बस से रहेगा। अब हम लोग का जो अगला क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा रोहम्बस से। तो मान लीजिए यहाँ पे ए बी सी डी एक रोहम्बस है, यानी समचतुर्भुज है, जहाँ पे ए सी क्या है मेरा डायगोनल वन है और बी डी मेरा क्या है डायगोनल टू है। ए सी यहाँ पे क्या है मेरा डायगोनल वन है और बी डी मेरा डायगोनल टू है। तो क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछा जाता है इसमें भी कि डायगोनल वन का स्क्वायर प्लस डायगोनल टू का स्क्वायर किसके बराबर होगा, तो ये भी मेरा हो जाएगा ए बी के स्क्वायर प्लस बी सी के स्क्वायर प्लस सी डी के स्क्वायर प्लस ए डी के स्क्वायर के बराबर। और हमको पता है कि यहाँ पे हर एक साइड क्या होता है सेम होता है, सबको हम ए लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। यानी यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, ए का स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर, यानी फोर ए का स्क्वायर। डी वन का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर मेरा किसके बराबर हो जाएगा, फोर ए स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। यानी इसको भी आप नोट डाउन कर लीजिए। उसमें हम लोग क्या नोट डाउन किए थे कि डी वन का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर मेरा किसके बराबर हो जाएगा, टू ए बी का स्क्वायर प्लस टू बी सी के स्क्वायर के बराबर। ठीक है दोस्तों, तो ये दोनों का आप नोट, ये दोनों का आप नोट डाउन कर लीजिएगा। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो please like share and subscribe my channel. Thank you.